इस वक्त बड़ी खबर हमें पंजाब से मिल रही है जहां 24 घंटे में 1000 से अधी करोना केस सामने आए हैं 24 घंटे में 1000 केस वाला तीसरा राज्य बन गया है पंजाब महराश्च और केरल के बाद पंजाब में ये करोना संकट इस वक्त दिखाई दे रहा है 9 जनवरी के बाद 1000 केस वाला तीसरा राज्य बन गया है पंजाब तो बहुत ही तेजी के साथ ये केस दिस तरह से सामने आ रहे हैं कुछ राज्यों में ये खत्रा जो है वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है महराश्य और केरल के बाद अब पंजाब में 1000 से जादा केस एक दिन में नहीं तो हम देख रहे हैं बाकी राज्यों में जो कुरोना के केस हैं उनमें लगातार गिरावट दर्च की जा रही है लेकिन कुछ राज्ये हैं जहां पर कुरोना के केस बढ़ रहे हैं और उन राज्यों में महराश्य और केरल प्रमुक तोर पर सामने आए हैं जहां पर कुरोना के केस में बढ़ुत्वी देखी गई है और अब इस फेहरिस्ट में नया नाम जुड़ गया है पंजाब का जहां पर 24 घंटे में 1000 से जादा केस सामने आए है हमारे रिपोर्टर बजम इस खबर पर और जानकारी के साथ इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं बजम 1000 केस एक दिन में पंजाब में ये वजह इसकी क्या बताई जा रही है इतनी ज़्यादा बढ़ुत्री की देखिए वजह जो यह बताई की जाए तो वान पॉर्टी सेवन एक सो पंदरा केस जो है वो हो त्यारपूर में मुहनी दिशुगा रहा है बस मुझे आपको रोकना होगा क्योंकि कुछ तक्नीकी वजहों से काफी रुकावट आ रही है आपकी आवास सुन नहीं पा रहे हैं लेकिन 24 घंटे में अगर 1000 से अधिक करोना केस जैसे की बताने की कोशिश कर रहे थे लेकिन आवास साफ नहीं आ रही थी या वो कौन से जिले हैं जो जहां पर कुरोना की रफ़तार तेजी से बड़ी है वहाँ पर क्या कदम उठाए जा रहे हैं लेकिन हम आप से लगातार यही अपील कर रहे हैं कि आपके लिए आपकी सुरक्षा जो है वो सबसे जरूरी है देखिए वैक्सिनेशन भी हो रहा है लेकिन जब तक ये वैक्सिनेशन नहीं हो जाता आपका तब तक आप मास का इस्तमाल जरूर करें जब भी आप बाहर भी भाड़ वाली जगों पर जाते हैं आप बाजार में जाते हैं तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन आप जरूर क में एफिर्ट दिन जार्थ पर खर फिर्ट जार्थ तर लिए वार्ट लांट रार्थ बंढ नार्थ